हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Cook with Manu में। और आज हम बनाने वाले हैं Leftover roti का बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सा नाश्ता। तो यहाँ पे मैंने छः रोटियाँ ली हैं जो कि बच गई थी। इन्हें सबसे पहले छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया था। इसके बाद हाथों में इस तरीके से स्क्रम्बल करते हुए मैंने इन्हें सॉफ्ट कर लिया है। यहाँ पे ये जो छः रोटियाँ मैंने ली हैं, इन पे घी लगा हुआ था। इन्हें गर्म करने की या घी या तेल लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब एक पैन या कढ़ाई ले लेंगे। इसमें हम लगभग एक बड़े चम्मच जितना तेल डाल देंगे। तेल हल्का सा गर्म हो जाए तो हम इसमें राई, जीरा और सौंफ डाल देंगे। एक तिहाई चम्मच तीनों चीज़ें डालनी है, ज़्यादा या कम हमें नहीं डालनी है। अब हम इसमें एक प्याज डाल देंगे। तो थोड़ी बड़ी स्लाइस में कटी हुई प्याज डाल देंगे। तो ये मैंने एक प्याज डाल दी है। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और प्याज को दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह चला लेंगे। जब प्याज हल्की सी ट्रांसलूसेंट हो जाए, हम इसमें दो हरी मिर्चें बारीक कटी हुई और एक आलू डाल देंगे। तो यहाँ पे आलू ऑप्शनल है, यदि आपको पसंद है तो ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है यहाँ पे। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखते हुए हमें इन्हें अच्छी तरह पकाना है। साथ ही में हम इसमें नमक डाल देते हैं जिससे कि आलू और नमक अच्छी तरीके से पक जाए। तो ध्यान रखें, रोटी में ऑलरेडी नमक होता है, आप यहाँ पे नमक कम ही डालें, मसालों के, आलू के, सब्ज़ी के हिसाब से ही डालें। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। हल्का सा गोल्डन होने तक हम इन्हें पका लेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब मैंने इसमें दो बड़े चम्मच जितने मूंगफली डाल दी हैं। तो एक कच्ची मूंगफली डाली है मैंने, आप रोस्टेड भी डाल सकते हैं, यदि रोस्टेड डालें तो बाद में डालें। तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे जब तक कि प्याज हल्की सी गोल्डन ना होने लगे और आलू जो है हल्के से कुक हो जाए। तो यहाँ पे तीन चार मिनट हो गई है। अब एक टमाटर डाल देते हैं। तो यहीं पे मैंने एक टमाटर डाल दिया है एकदम लाल कट करके। और टमाटर को कुक करने के लिए हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं। ध्यान रखें नमक हम पहले ही डाल चुके हैं तो फिर से ना डालें। इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम टमाटर को ढक करके लगभग तीन से चार मिनट तक कुक कर लेंगे जिससे कि टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। हम टमाटर को चेक कर लेते हैं। तो पहले हल्का सा मिक्स कर लिया है। साथ ही में हम यहाँ पे आलू को भी चेक कर लेंगे कि आलू हुए हैं या नहीं। तो यहाँ पे देखिए आलू भी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं क्योंकि आलू को हमने पहले भी कुक कर लिया था, इसीलिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब मैं इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दूंगी, वो भी लगभग एक चौथाई छोटा चम्मच। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और सिर्फ एक मिनट तक हमें इन्हें मिक्स करना है। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक बड़े चम्मच जितना भर करके शक्कर। तो शक्कर पूरी तरीके से ऑप्शनल है, पर यदि आप पोहे में शक्कर डालकर खाते हैं तो यहाँ पे ज़रूर डालें, ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगता है। साथ ही में टेस्ट को बहुत ही इन्हेंस कर देता है। बस थर्टी टू फोर्टी सेकेंड हमें मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा देर इसे मिक्स नहीं करना है। और अब हम इसमें हमारी ये जो रोटी हमने रेडी रेडी करके रखी हुई थी इन्हें डाल देंगे।
अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम यहाँ पे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें तो ज़्यादा अच्छा है, अगर हाई रखेंगे तो जो रोटियाँ हैं वो बहुत जल्दी क्रिस्पी हो जाएंगी। तो अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पे इसे मिक्स कर लिया है और लगभग दो तीन मिनट इसे अच्छी तरह पका लिया है। दो तीन मिनट चला लेने के बाद अब हम इसे धनिया पत्ता डाल देते हैं। तो गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। धनिया पत्ते के साथ ही मैं यहाँ पे आधा नींबू का जूस भी डाल रही हूँ, जिससे कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। यदि आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। यदि आपको रोटियाँ थोड़ी क्रिस्पी पसंद है तो आप यहीं पे इन्हें एक दो मिनट गैस का फ्लेम चला करके अच्छी तरीके से क्रिस्पी कर लें। मुझे सॉफ्ट पसंद है तो मैं इसे ढक करके दो मिनट छोड़ दूंगी और दो मिनट बाद सर्विंग करूंगी। गैस मैंने धनिया पत्ता डालते टाइम ही बंद कर दी थी। तो हमारा टेस्टी सा बची हुई roti ka nasta बन करके रेडी है। हम इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे ज़रूर बनाइएगा। वैसे तो हर घर में ये डिश ज़रूर बनती है, बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही डिलीशियस भी। तो उसे सेव और अनियन डाल करके गार्निश कीजिए। जल्दी मिलते हैं Cook with Manu पर एक नई रेसिपी।